नमस्कार, मैं हूं राम प्रकाश राय। Maharashtra की जो सियासत है वो लगातार उसमें नए नए अपडेट्स आते चले जा रहे हैं। अभी सुप्रीम कोर्ट में जो Eknath Shinde की तरफ से इस चीज़ की याचिका डाली गई थी कि जो Shiv Sena की संपत्तियां हैं, यानी जो चाहे वो भवन से लेकर के और बाकी संपत्तियों पे, तो वो जो है Eknath Shinde गुट के वो ट्रांसफ़र कर दिया जाए। इसको सुप्रीम कोर्ट ने फिलहाल खबर यह है कि उसको खारिज कर दिया है। और साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, सीजेआई की तरफ से सवाल किया गया Eknath Shinde के लिए कि आप कौन हैं। दरअसल वो खारिज होने का चूंकि पहले से भी ये चल रहा था कि ये सारी चीज़ें कहीं टिक नहीं पाएंगी, उसकी वजह है कि जो Shiv Sena की संपत्तियां हैं वो Shiv Sena के नाम पर, पार्टी के नाम पर नहीं है, बल्कि वो ट्रस्ट के नाम पर है और उस वो जो ट्रस्ट है वो ट्रस्ट बाला साहब ठाकरे परिवार से संबंध रखता है। खैर, हम बात कर रहे थे वहाँ की राजनीति की। जो वहाँ की राजनीति है उसमें कई सारे बदलाव लगातार देखे जा रहे हैं, एक के बयान एक के बाद एक लगातार नेताओं के बयान आ रहे हैं। अब ताज़ा बयान जो है वो Uddhav Thackeray का है। Uddhav Thackeray ने Eknath Shinde पर ज़बरदस्त रूप से वार किया। Uddhav Thackeray ने यहाँ तक कह दिया कि जो उनका बयान, Uddhav Thackeray ने जो बयान दिया, अब उसको लेकर के ज़बरदस्त रूप से एक विवाद Maharashtra और Maharashtra के बाहर जो है राजनीतिक गलियारे में चल रहा है। Uddhav Thackeray ने Eknath Shinde गुट पर निशाना साधते हुए कहा कि जिस तरीके से हमारी सरकार गिराई गई उसका बदला जरूर लिया जाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि जो जिन लोगों की औकात जूते पोंछने जैसी है वो सरकार में बैठे हुए हैं, वो सत्ता चला रहे हैं। तो ये इस तरीके का बयान Uddhav Thackeray का आया, जिसके बाद फिर ये विवाद शुरू हुआ। Eknath Shinde गुट की तरफ से भी जाहिर सी बात है जब ऐसे बयान आएंगे तो पलटवार भी आएगा। तो Eknath Shinde ने खुद इस पर पलटवार करते हुए कहा कि ये जो लोग हैं, जूते पोंछने वाले जो लोग हैं वो छोटे नहीं होते हैं, वो ईमानदार होते हैं, क्योंकि वो अपने मेहनत की खाते हैं, मेहनत करके खाते हैं, वो ज़्यादा ईमानदारी से जीवन जीते हैं। आ साथ ही साथ उन्होंने Uddhav Thackeray को टारगेट करते हुए कहा कि आपकी जो सियासत है वो आपको विरासत में मिली है और ये सारे लोग जो है वो खुद से अपनी चीज़ें बनाते हैं, मेहनत करते हैं और तब वो जीवन जीते हैं। तो ये जो कटाक्ष है वो लगातार अब एक दूसरे के ऊपर चल रहा है। Uddhav Thackeray ने बारसू रिफाइनरी को लेकर के चिट्ठी लिखने की बात भी कही, उन्होंने इस चीज़ को फिर से दोहराया कि उस पर उसको लेकर के उन्होंने पत्र लिखा था। तो ये जो सारे बयान हैं एक के बाद एक लगातार वहाँ से जो नेताओं के बयान आ रहे हैं। अभी पीछे sharad pawar से जो चीज़ें शुरू हुई थी, फिर उसमें Supriya Sule की Sule की चीज़ें जुड़ी, फिर ajit pawar, sharad pawar ने पहले जेपीसी को लेकर के पूरे विपक्ष से एक अलग राय रखी जिसको लेकर के विवाद हुआ। फिर उनकी adani से दो घंटे की लंबी मुलाकात हुई, उसको लेकर के विवाद हुआ। उधर Supriya Sule ने एक बड़ा बयान देते हुए ये बात कही कि पंद्रह दिनों में Maharashtra में जो है वो बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे, एक बदलाव Maharashtra में होगा, एक बदलाव दिल्ली में होगा। तो वो बड़ा कुछ वहाँ पर बात होने की जो घोषणा उनकी थी उसको लेकर के तमाम अटकलें लगाई जाने लगी।
ये सारी चीज़ें चल ही रही थी कि उसमें बीच में ajit pawar का बयान आ गया। ajit pawar के लिए ये बातें कही गई कि ajit pawar जो है वो पार्टी छोड़ करके भारतीय जनता पार्टी में जाने की तैयारी कर रहे हैं। वहीं ajit pawar की तरफ से बयान आता है कि वो पार्टी में हैं और पार्टी में ही रहेंगे, पार्टी के लिए कामकाज कर रहे हैं। फिर उसके बाद sharad pawar और ajit pawar जो है वो एक मंच पर दिखाई देते हैं ईद के, ईद में जो है वो उस मौके पर जब वो रोज़ा, जब एनसीपी की तरफ से जो रोज़ा अफ्तारी कराई जाती है उस पे, उसके मौके पर एक मंच पर दिखाई देते हैं, वहाँ पर बयान भी होता है। इसके अभी कुछ ही समय बीता रहता है कि जो पार्टी की जो एक दिवसीय बैठक होती है उस बैठक की लिस्ट में ajit pawar का नाम गायब हो जाता है। तो इस तरीके की तमाम सियासी घटनाएं चल रही हैं। वहीं ajit pawar जो है वो, वो, वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कामकाज की तारीफ करने लग जाते हैं। साथ ही साथ मुख्यमंत्री बनने की अपनी संभावनाओं पर भी वो बात कर लेते हैं और वो मुख्यमंत्री बनाए जाने के लिए खुद को तैयार बता देते हैं। ऐसे में अब एक बात इस पर भी शुरू हो गई है कि अगर चूँकि Shiv Sena और Eknath Shinde की जो Eknath Shinde गुट के जो 16 विधायक हैं उनकी सदस्यता को लेकर के जो चैलेंज चल रहा है पहले से ही कोर्ट में, उस पर भी फैसला आने की बात है। अगर वो फैसला आता है और वो फैसला अगर Eknath Shinde गुट के विरोध में आता है, अगर Eknath Shinde गुट के जो 16 सदस्य हैं जिसमें खुद Eknath Shinde भी शामिल हैं, उनकी जिनकी सदस्यता रद्द की जा चुकी है डिप्टी स्पीकर के द्वारा, तो अगर वो उस फैसले को कोर्ट जो है वो बरकरार कर देती है तो ऐसे में Eknath Shinde क्या मुख्यमंत्री कैसे रह पाएंगे? तो इस पर भी बात होने लगी। अब इन सारी चर्चाओं के बीच में जो है वो पोस्टर भी शुरू हो गए हैं। एक तरफ कहीं ajit pawar को लेकर के मुख्यमंत्री बनाए जाने का पोस्टर कार्यकर्ता लगा रहे हैं, तो दूसरी तरफ नागपुर में देवेंद्र फडणवीस को लेकर के मुख्यमंत्री बनाए जाने के पोस्टर्स लगाए जा रहे हैं। तो ये जो विवाद हैं वो Maharashtra की सियासत में इस समय लगातार छाए हुए हैं। पूरी Maharashtra की सियासत इस समय विवादों के साथ ही चल रही है। इन सब में जो सबसे बड़े खिलाड़ी sharad pawar हैं, उनके बयान बार-बार बदलते हुए आते हैं। कभी प्रधानमंत्री को लेकर के बयान आ जाता है, कभी अरविंद केजरीवाल को ईमानदार होने की बात वो कह देते हैं, कभी पूरे विपक्ष के से अलग जो है वो जेपीसी के का विरोध कर देते हैं, फिर वो कह देते हैं कि विपक्ष जो है एक होने एक ही है। उसके बाद वो बयान दे देते हैं कि महाविकास अघाड़ी का कोई भविष्य नहीं है, वो आगे रहेगी कि नहीं रहेगी कुछ पता नहीं है। तो इन सारे, इन सारी जो सियासत में विवाद है, इन सबके बीच में sharad pawar, sharad pawar जो है इस समय बड़ा खेल खेलने में लगे हुए हैं। अब Maharashtra में से लेकर के दिल्ली तक जो भी बड़े खेल होने हैं Maharashtra के रेफरेंस में, वो कहीं ना कहीं sharad pawar से ही कनेक्टेड होंगे और जल्दी हम सबके सामने भी ये बातें आएंगी। तो फिलहाल की जो Maharashtra की सियासत है वो पल पल लगातार बदल रही है, हर रोज़ नए बयान आ रहे हैं, नए बदलाव आ रहे हैं। अब इन बदलावों का क्या परिणाम निकलेगा खास करके लोकसभा चुनाव 2024 में, वो एक देखने वाली बात होगी और किसके पक्ष में। दूसरा जो सवाल बार-बार उठाया जा रहा है कि आखिर sharad pawar क्या महाविकास अघाड़ी छोड़ करके और भारतीय जनता पार्टी के साथ जाएंगे, तो इन संभावनाओं पर भी तमाम विश्लेषकों की राय अलग-अलग है। लेकिन अब ये इस पर क्या अंतिम निर्णय होगा ये तो फिलहाल sharad pawar ही जाने और आने वाले चुनाव में ही ये सारी चीज़ें स्पष्ट हो पाएंगी। धन्यवाद।